नमस्कार, मैं आपके साथ खुशबू सिंह और आप देख रहे हैं Yugcharan. आइए एक नजर डाल लेते हैं कि बॉलीवुड में क्या चल रहा है। अमिताभ बच्चन ने अपने घर जलसा के अंदर स्थित मंदिर की कुछ मनमोहक तस्वीरों की झलक दिखाई है।
उन्होंने फोटोज अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर की है। उन्होंने कैप्शन में लिखा, आस्था। अमिताभ बच्चन ने एक्स अकाउंट पर चार तस्वीरें शेयर की है। एक्टर शिवलिंग पर दूध चढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं। शिवलिंग के साथ भगवान राम, लक्ष्मण और मां सीता की मूर्ति भी दिखाई दे रही है। दूसरे फोटो में अमिताभ बच्चन तुलसी के पौधे पर जल अर्पण करते हुए नजर आ रहे हैं। अयोध्या में राम मंदिर के उद्घाटन के कुछ ही दिनों बाद अमिताभ बच्चन ने शहर का दोबारा दौरा किया था। उन्होंने 10 फरवरी को भगवान राम मंदिर में पूजा करते हुए अपनी एक तस्वीर साझा की। फोटो में उन्होंने लिखा, जय श्री राम। आस्था ने मुझे आने के लिए कहा और मैं यहाँ हूँ।
एक्टर और बीजेपी नेता मिथुन चक्रवर्ती हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो चुके हैं। वो बीते 10 फरवरी को सीने में दर्द की वजह से कोलकाता के अपोलो हॉस्पिटल में भर्ती हुए थे।
सोमवार को तिहत्तर वर्षीय एक्टर ने हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के बाद मीडिया से बात की। उन्होंने बताया कि वो बिल्कुल ठीक है और जल्द ही काम पर लौट सकते हैं। मिथुन ने यह भी बताया कि उनकी बिगड़ी सेहत के लिए उन्हें पीएम नरेंद्र मोदी से भी डांट खानी पड़ी थी। उन्होंने कहा, मुझे कोई समस्या नहीं है, मैं एकदम ठीक हूँ, बस अब अपने खान पान पर कंट्रोल करना होगा। मैं जल्द ही काम शुरू करना चाहता हूँ और कर भी सकता हूँ, शायद कल से ही। इसके अलावा मिथुन ने बताया कि पीएम मोदी ने रविवार को मेरा हालचाल जानने के लिए मुझे कॉल किया था। इस दौरान उन्होंने मेरी डांट लगाई। मैं अपनी हेल्थ का ध्यान नहीं रखता हूँ। मिथुन अब हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होकर कोलकाता स्थित अपने घर पहुंच चुके हैं।
फेमस सिंगर और एक्ट्रेस विजय लक्ष्मी उर्फ mallika rajput से जुड़ी बेहद दुखद खबर आ रही है।
दरअसल मल्लिका ने अपने सुल्तानपुर के घर में सुसाइड कर लिया है। इस घटना ने हर किसी को शॉक कर दिया। वहीं पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मल्लिका का शव कब्जे में ले लिया है और पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। फिलहाल पुलिस जांच में जुटी हुई है और ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि आखिर किन वजहों के चलते mallika rajput ने सुसाइड जैसा घातक कदम उठाया है। बता दें कि mallika rajput ने बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत के साथ भी काम किया है।
रियलिटी शो बिग बॉस 14 में एजाज खान और पवित्रा पूनिया के प्यार की शुरुआत हुई थी।
शो खत्म होने के बाद भी इस कपल ने सालों तक एक दूसरे को डेट किया। वहीं अब खबर है कि ये कपल अलग हो गया है। ये कपल चार साल रिश्ते में रहने के बाद अब अलग होता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि पिछले कुछ वक्त से दोनों के रिश्ते में दरार की खबरें सामने आ रही थी, लेकिन कहा जा रहा कि दोनों आपसी सहमति से अलग हो चुके हैं। एजाज खान और पवित्रा पूनिया की प्रेम कहानी बिग बॉस चौदह में शुरू हुई थी। शुरुआत में दोनों के बीच खूब लड़ाई झगड़े देखने को मिले, लेकिन शो से बाहर जाने तक ये रिश्ता प्यार में बदल गया था। करीब चार साल तक साथ रहने के बाद अब ये कपल अलग हो गया है।
साउथ सुपरस्टार अल्लू अर्जुन की आगामी फिल्म पुष्पा 2 का फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं।
17 दिसंबर 2021 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई पुष्पा द राइज को फैंस ने खूब पसंद किया था। अब इस मूवी का सीक्वल पुष्पा द राइज कुछ ही महीनों में रिलीज होने वाला है। एक बार फिर से फैंस अल्लू अर्जुन और rashmika mandanna की जोड़ी को देखने के लिए बेताब है। पुष्पा द रूल यानी पुष्पा 2 में अल्लू अर्जुन के कैरेक्टर के आगे की कहानी दिखाई जाएगी, जो चंदन की तस्करी में सफलता हासिल करने के साथ ही दुश्मनों की बैंड बजाने को तैयार है। बॉलीवुड खबरों की रिपोर्ट के मुताबिक ये मूवी 15 अगस्त 2024 को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। इस मूवी की शूटिंग पहले ही शुरू हो चुकी है। सेट से अल्लू अर्जुन के गेटअप में कुछ फोटोज भी सामने आ चुकी हैं। अब rashmika mandanna ने सेट से एक फोटो शेयर की है।
बॉलीवुड से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए बन रही है हमारे साथ Yugcharan पर। तब तक के लिए नमस्कार।